A very good morning to all of you students. आज हमारा सैटरडे को ईवीएस का रहता है क्लास। तो आज हम ईवीएस के देखो आपके सबसे पहले तो एस ए टू में ईवीएस में टोटल सेवन चैप्टर्स हैं, ठीक है। टोटल आपके सेवन चैप्टर्स हैं, तो हम इन्हीं को पढ़ेंगे। तो आज हम फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे क्लॉथ्स। क्लॉथ्स का मतलब होता है सबसे पहले तो C L O T H E S, clothes का मतलब होता है कपड़े। मतलब कपड़े क्या होते हैं जो हम पहनते हैं, क्या करने के लिए, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो आज हम उसी चैप्टर को पढ़ेंगे, थोड़ा सा चैप्टर पढ़ेंगे, ओके। तो स्टार्ट करते हैं। We need clothes to cover our body, मतलब हमें कपड़ों की ज़रूरत इसलिए पड़ती है ताकि हम अपने शरीर को ढक सकें। Clothes protect us from heat, हम क्लॉथ्स कपड़े हमारी बॉडी को किससे प्रोटेक्ट करता है? Protect, P R O T E C T, protect मतलब बचाना। कपड़े हमारे शरीर को किससे बचाता है? हीट से मतलब गर्मी से, कोल्ड मतलब ठंडी से, रेन मतलब बारिश से, and wind, W I N D, wind मतलब हवा से, ठीक है। Different people wear different clothes, अलग अलग लोग अलग अलग तरीके के कपड़े पहनते हैं। We should always wear clean clothes, हमें हमेशा साफ सुथरे कपड़े ही पहनने, क्लीन मतलब साफ सुथरे कपड़े ही पहनने चाहिए। And keep them neat and tidy, T I D Y, neat and tidy मतलब साफ और अच्छे तरीके से प्रेस किए हुए, ठीक है। आयरन क्लॉथ ही रखने चाहिए, ठीक है। Circle the clothes that you that you like to wear, ये जो क्लॉथ्स बने हुए इसमें से आपका होमवर्क रहेगा, इसको आपको सर्कल करना है कि इनमें से आपको कौन से कपड़े पहनना पसंद है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं टाइप्स ऑफ क्लॉथ्स, मतलब अलग-अलग तरीके के कपड़े। टाइप्स ऑफ क्लॉथ्स पढ़ते हैं, अलग-अलग तरीके के कपड़े कौन से होते हैं। पहला होता है cotton, C O double T O N, cotton clothes. Cotton clothes क्या होता है? We wear cotton, cotton clothes in summers, मतलब हम गर्मियों में कॉटन के कपड़े पहनते हैं। Cotton clothes absorbs, A B S O R B, absorb sweat and keep our body cool. मतलब कॉटन क्या करता है? कॉटन कपड़ा हमारी बॉडी को, हमारी बॉडी का जो पसीना होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, मतलब उसको सोख लेता है और हमारी बॉडी को ठंडा रखता है। We get cotton from cotton plant, हमें कॉटन कॉटन प्लांट से मिलता है।
नेक्स्ट है woollen W O double L E N woollen clothes अब वुलन क्लॉथ्स क्या होता है? We wear woollen clothes in winters मतलब हम ठंडियों के समय में वुलन के कपड़े पहनते हैं। Woollen clothes keep us warm मतलब वुलन के कपड़े हमारी बॉडी को गर्म रखते हैं। वार्म मतलब W A R M warm मतलब गरम। Woollen clothes are made from wool woollen clothes बनते हैं वूल से। We get wool from sheep और हमें वूल मिलती है शीप से। नेक्स्ट पढ़ते हैं raincoat and gum boots raincoat and G U M gum boots अब रेनकोट और गम बूट्स क्या होता है इसको पढ़ते हैं। ड्यूरिंग रेन मतलब बारिश के समय में we wear raincoat and gum boots हम बारिश के समय में रेनकोट और गम बूट पहनते हैं to keep our self dry मतलब ताकि हम अपने आप को सूखा रख सकें। We also use umbrellas हम छाता भी यूज़ करते हैं। We wear socks and shoes और sandals to protect our feet हम अपने पैरों को धूल मिट्टी से बचाने के लिए क्या पहनते हैं? सॉक्स पहनते हैं, शूज़ पहनते हैं और सैंडल्स पहनते हैं। ठीक है? People living in different part of our country wear different types of clothes मतलब हमारे देश में, हमारे जिस देश में हम रहते हैं, भारत में जहाँ पे रहते हैं, वहाँ पे अलग अलग स्टेट में अलग अलग लोग अलग तरीके के कपड़े पहनते हैं, ठीक है? कहीं पे पजामा और कुर्ती पहनते हैं, सूट पहनते हैं, कहीं साड़ी पहनते हैं, कहीं लहंगा चोली पहनते हैं, कहीं कुर्ता पजामा पहनते हैं, ठीक है? सभी सभी स्टेट में अलग अलग लोग अलग अलग कपड़े पहनते हैं, ठीक है? तो हम इस चैप्टर को यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे पढ़ेंगे यहाँ से यूनिफॉर्म से। तब तक के लिए take care all of you and thank you.